चीन में सरकार ने बच्चों के वीडियो गेम खेलने पर कड़ी पाबंदी लगा दी है। अब वहां अठारह साल से कम उम्र के लोग हफ्ते में सिर्फ तीन घंटे वीडियो गेम खेल पाएंगे, वो भी शुक्रवार, शनिवार और रविवार को रात आठ बजे से नौ बजे के बीच। जब स्कूल की छुट्टियां होंगी तब बच्चे हर दिन एक घंटे वीडियो गेम खेल सकते हैं। अधिकारियों का कहना है कि गेमिंग की बढ़ती लत के चलते बच्चों की न सिर्फ पढ़ाई बल्कि उनकी शारीरिक और मानसिक सेहत भी प्रभावित हो रही है। इसीलिए वीडियो गेम खेलने को लेकर नए नियम बनाए गए हैं। वहीं बहुत से युवा इस रोकथाम से खुश नहीं हैं। उनका कहना है कि जितना कम खेलने दिया जाएगा उतनी ही खेलने की इच्छा बढ़ेगी। सरकार के इस फैसले का असर गेमिंग इंडस्ट्री पर भी पड़ेगा, जिसने इस साल के शुरुआती छह महीनों में बीस अरब डॉलर कमाए हैं।